नमस्कार, स्वागत है आप सभी का स्मार्ट नौकरी चैनल में। बात करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के बारे में। महाराष्ट्र में एक बार फिर से कोरोना की रफ्तार में काफ़ी तेज़ी से गिरावट देखने को मिली, जिसके बाद महाराष्ट्र में कई चीज़ों में लंबी छूटें देनी शुरू हो गई। रात भर यानी कि 12 बजे रात तक आप दुकानें, होटल, रेस्टोरेंट्स और सारी चीज़ें खोल सकते हैं। अगली सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही महाराष्ट्र सरकार की तरफ से कि कोरोना की जो टीकेकरण है वो तीन करोड़ के पार पहुंच चुका है, जिसका शुक्रिया जो है मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी ने जो है अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से किया और कहा कि जनता से कि बाकी के लोग जो भी बचे कुचे लोग हैं, यानी कि जिन्होंने अभी तक वैक्सीन की सिंगल डोज तक नहीं लगवाई, उन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट किया है कि जल्द से जल्द महाराष्ट्र के तमाम जो नागरिक हैं वो पूरी तरह से कोरोना से मुक्ति पाने के लिए कोरोना की दोनों डोजें जल्द से जल्द लगवा ले। अगली सबसे बड़ी अपडेट है कि 28 अक्टूबर यानी आज से, जी हाँ, 2300 लोकल ट्रेनें पूरी मुंबई में चलाई जाएंगी, यानी 100 प्रतिशत क्षमता के साथ। और लोकल में सफ़र करने के नियम में भी आज से बदलाव किया जा रहा है। अब असेंशियल सर्विस से जुड़े लोग लोकल में सफ़र नहीं कर सकते अगर उन्होंने कोरोना की दोनों डोजेस नहीं लगवाई है, यानी कि जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज लगवाई है सिर्फ वही लोग आज से लोकल में सफ़र कर पाएंगे, चाहे वो सरकारी कर्मचारी ही क्यों ना हो। यानी कि अभी तक जो लोकल में सफ़र कर रहे सरकारी कर्मचारी, एसेंशियल सर्विस से जुड़े लोग थे, उन पे आज से प्रतिबंध लग जाएगा अगर उन्होंने दोनों डोज नहीं लगवाई है तो। यानी कि अब धीरे धीरे करके लोकल पूरी तरह से वैक्सीन की दोनों डोज लगवा चुके लोगों के लिए ही खुलेगी और बाकी तमाम लोगों के लिए, चाहे वो सरकारी हो चाहे एसेंशियल सर्विस से जुड़े लोग हों, तमाम लोगों के लिए पूरी तरह से प्रतिबंधित हो जाएगी। एक अनुसार के अनुसार बताया जा रहा है कि आने वाले सप्ताह में यानी कि नवंबर के पहले सप्ताह में लोकल में सफ़र करने की अनुमति लगभग 50 प्रतिशत लोगों को दे दी जाएगी, क्योंकि जो जनसंख्या है वो धीरे धीरे करके मुंबई में लगभग 50 लाख के ऊपर पहुंच चुकी है जिन्होंने वैक्सीन की दोनों डोज लगवा रखी है और अब लोकल में टिकट की सुविधा भी की जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। महाराष्ट्र।